हाँ भाई, सभी लोगों को नमस्कार और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का। उम्मीद करता हूं कि बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे और बहुत ही बेहतरीन होंगे। कल share market में और भारतीय share market में विशेष रूप से एक आपको मंदी देखने को मिली, या भारतीय शेयर बाजार में मैं कहूं भारी गिरावट देखने को मिली। भारतीय शेयर बाजार के अलावा विश्व भर के शेयर बाजारों के अंदर गिरावट आपको देखने को मिली और ये एक सामान्य गिरावट नहीं थी। इसीलिए बहुत सारे बच्चे ये सवाल पूछ रहे थे कि सर शेयर बाजार कैसे प्रभावित होता है और कैसे कौन-कौन से इंसिडेंट होते हैं, कौन-कौन से इवेंट ऐसे होते हैं जिनके कारण शेयर बाजार प्रभावित होता है। तो आज के सेशन में हम परीक्षा की दृष्टि से और एक जेनरिक आपकी जिज्ञासा के हिसाब से आज इस सेशन को लेकर आए हैं, जिसके अंदर share market को पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा कि how they get affected, किस तरीके से वो प्रभावित होते हैं, किस तरीके से यह काम करता है। तो सबसे पहले आज देखते हैं कि आज हम क्या-क्या करने वाले हैं। How share market is affected, share बाजार किस तरीके से प्रभावित होता है, वाई सडन चेंज, क्यों इतना बड़ा बदलाव आया, क्या कारण थे, अमेरिका का क्या प्रभाव रहा और भू राजनीतिक प्रभाव किस तरीके से पड़ा। इसके अलावा एक कल टर्म बहुत पहले से भी चर्चा में है, नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। जब भी जापान के बारे में बात करते हैं, नेगेटिव इंटरेस्ट रेट के बारे में बात करते हैं, तो आखिर ये नेगेटिव इंटरेस्ट रेट होता क्या है? तो हम इसे परीक्षा की दृष्टि से और आम सामान्य व्यक्ति की दृष्टि से, दोनों की ही दृष्टि से इसको हम कंप्लीट करेंगे इस टॉपिक को। I am not a share market advisor, this video is just for the education purpose. फिर से बता दें, मैं कोई share market एडवाइजर या इन्फ्लुएंसर नहीं हूं। I am not here to tell you कि भाई ये खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए, इस समय खरीदना, उस समय बेचना, that is not my expertise. I am just कि भाई आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि share market काम कैसे करता है। So first thing first, how share market works. पहला, शेयर बाजार काम कैसे करता है या शेयर बाजार में कीमतें, शेयर बाजार में शेयर कीमतें कैसे निर्धारित की जाती हैं, कीमतें कैसे निर्धारित की जाती हैं। देखो, कीमत निर्धारण की अगर मैं बात करूं, कीमत निर्धारण की जब मैं बात करूं तो कीमत निर्धारण का एक सिंपल सा फंडा होता है, एक बेसिक सी अप्रोच होती है। अगर देखो, एक बेसिक सी चीज हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे, आप समझिएगा। किसी भी वस्तु की कीमत, I am not saying particularly shares की, किसी भी वस्तु की कीमत इस ग्राफ से पता होती है, इस ग्राफ से डिसाइड की जाती है। एक तरफ होता है डिमांड एंड सप्लाई, मांग एवं आपूर्ति, और दूसरी तरफ होता है प्राइस, दूसरी तरफ होता है प्राइस। ठीक है, जहां डिमांड और सप्लाई, भाई इस तरीके से किसी भी वस्तु का डिमांड मांग वक्र होगा और इस तरीके से किसी भी वस्तु का आपूर्ति होगा। तो जहां मांग आपूर्ति के बराबर हो जाए वही वस्तु की कीमत होती है। अब कुछ हाइपोथेटिकल सिचुएशन हम लेते हैं। हाइपोथेटिकल, अगर मान लीजिए लोग डिमांड ज्यादा करें, लोग डिमांड ज्यादा करें, डिमांड ज्यादा करने लगे किसी भी प्रोडक्ट की, तो क्या होगा? कीमत कहां बन जाएगी? कीमत बढ़ जाएगी। यस और नो? अगर किसी वस्तु की मांग कम हो गई है, किसी कारण से मांग कम हो गई, तो कीमत कम हो जाएगी। समझ में आया कि मांग में वृद्धि हुई, मांग में वृद्धि जब होती है तो कीमत क्या हो जाती है? कीमत में भी वृद्धि हो जाती है। मांग में जब ह्रास होता है, मांग में जब ह्रास होगा तो कीमत में भी ह्रास होगा। देखो कंफ्यूज मत होइएगा, कीमत के कारण मांग पे की बात नहीं कर रहे हैं, मांग के कारण कीमत पर क्या प्रभाव होगा हम उस दृष्टि से यहां हम देख रहे हैं। जब भी किसी भी प्रोडक्ट की मांग ज्यादा होगी कि सब लोग, let's suppose market में यह कहा गया कि सेब अगर कोई खाएगा तो उसे बीमारियां नहीं होंगी, तो सब लोग कहेंगे हमें भी सेब दो, हमें भी सेब दो, हमें भी सेब दो, तो सेब की प्राइस क्या हो जाएंगी? बढ़ जाएंगी। अगर मांग कम है, किसी ने यह कह दिया कि सेब खाने से आदमी की मृत्यु हो जाती है, तो कोई भी सेब नहीं खाएगा, तो सेब की कीमत कम हो जाएगी। सिंपली स्टॉक एक्सचेंज या share market में भी इसी आधार पर कीमतें होती हैं। मांग जब ज्यादा होगी तो कीमतें बढ़ेंगी, मांग जब कीम-, अ, कम होंगी तो कीमतें घटेंगी। कल हमने देखा कि कीमतें कम थी, तो कीमतें कम क्यों हुई होंगी? क्योंकि शेयर बाजार में मांग कम क-, हुई होगी, तब जाकर शेयर बाजार में शेयर्स की कीमतें कम हुई होंगी। तो मांग क्यों कम हो जाती है शेयर बाजार में, उन चीजों को सबसे पहले हम टैकल करते हैं। The factors affecting share market, क्या-क्या कारक होते हैं शेयर बाजार को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, आर्थिक परिदृश्य, जीडीपी ग्रोथ, जीडीपी का विकास। अगर किसी अर्थव्यवस्था में मजबूत आर्थिक वृद्धि या आर्थिक विकास देखने को मिलता है, तो जब मजबूती जीडीपी में मजबूती दिखाई देगी तो इसका मतलब वहां पर काम अधिक हो रहा है, काम अधिक हो रहा होगा, वहां की कंपनियां अधिक पैसा कमाएंगी और अधिक पैसा कमाएंगी, प्रॉफिटेबल होंगी, तो ऐसे में निवेशक जो होगा, जो पैसे शेयर बाजार में लगाता है, वो उन प्रोडक्ट, उन शेयर्स की डिमांड ज्यादा करेगा। तो जीडीपी ग्रोथ अगर एक्सपेक्टेशन ये है, अर्थव्यवस्था को उम्मीद यह है कि जीडीपी के अंदर वृद्धि होगी तो share market के अंदर शेयर प्राइसेस भी इंक्रीज होंगी।
शेयर प्राइसेस भी इंक्रीज हो जाएंगी। अगर कोई स्टडी आ जाती है कि भाई जीडीपी गिरने वाली है इंडियन इकोनॉमी की, let's suppose, तो अगर जीडीपी कम होने की एक्सपेक्टेशंस आ गई, जीडीपी कम होने का एस्टिमेशन आ गया, तो शेयर की प्राइसेस भी कम हो जाएंगी, क्योंकि जीडीपी कम होती हुई तो ऐसे में इसका मतलब कंपनियां कम कमाएंगी, कंपनियां कम कमाएंगी तो प्रॉफिट कम होगा, प्रॉफिट कम होगा तो अल्टीमेटली इन्वेस्टर कम खरीदना चाहेगा। दूसरा है मुद्रास्फीति दर। उच्च मुद्रास्फीति जो है लोगों की परचेजिंग पावर जो है क्रय शक्ति को कम कर देता है, यानी कि बहुत महंगाई जब आ जाती है तो आपकी जेब में ज्यादातर जो पैसा है उन चीजों को खरीदने में चला जाता है, तो आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी होती है या आपका जो सेविंग्स होता है, जो बचत होती है जिसे आप निवेश करते हो, वो कम हो जाएगा। वो कम हो जाएगा तो यानी कि लोग कम खरीदेंगे, कम खरीदेंगे तो मांग कम होगी, मांग कम होगी तो कीमतें भी कम होंगी। दूसरा, तीसरा पॉइंट है इंटरेस्ट रेट, ब्याज दरें। आरबीआई द्वारा समय समय पर निर्णय लिया जाता है, अगर ब्याज दरों को बढ़ाया और घटाया जाएगा तो ब्याज दरों को अगर बढ़ाया गया तो बोरोविंग कॉस्ट यानी कि ऋण लेने की लागत में वृद्धि होगी, ऋण लेने की लागत में वृद्धि होगी, कंपनी लोन कम लेंगी, लोन कम लेंगी तो एक्सपेंशन कम होगा, कम होगा तो अल्टीमेटली प्रॉफिट कम होगा, तो इन्वेस्टर कम खरीदना चाहेगा और मांग कम होगी तो कीमतें कम हो जाएंगी। अगला है कॉर्पोरेट परफॉर्मेंस, जिस तरीके से कंपनियां परफॉर्म कर रही हैं, कंपनियों की परफॉर्मेंस, कंपनियों का कार्य, अर्निंग रिपोर्ट्स, कंपनियों की विभिन्न कंपनियां होती हैं, जैसे भारत की टॉप 50, टॉप 100 कंपनीज की अगर मैं बात करूं, लगातार ये हमारे पास रिपोर्ट्स आती हैं कि उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है, उनके लाभ जो है, लाभ प्रतिशत उनका बढ़ा है। ऐसे में लाभ प्रतिशत बढ़ा है तो निवेशक काफी खुश होगा, निवेशक को लगेगा कि भैया मुझे और खरीदना चाहिए क्योंकि अल्टीमेटली वही तो प्रॉफिट आएगा, तो वो डिमांड ज्यादा करेंगे, डिमांड ज्यादा करेंगे तो प्राइसेस बढ़ जाएंगे। इसके अलावा कॉर्पोरेट गवर्नेंस, इफेक्टिव मैनेजमेंट, अच्छा एक मैनेजमेंट अगर होता है किसी भी कंपनी का, let's say कोई कंपनी शेयर बाजार में आई है और आपको पता चलता है कि उसमें गवर्नेंस की मिस्टेक्स हैं, गवर्नेंस उसका अच्छा नहीं है, अच्छे से उसका एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, उसे अच्छे से संभाला नहीं जाता, अच्छा काम नहीं करती है, तो जो उसमें पैसा लगाने का कोई इच्छुक भी होगा वह व्यक्ति भी उसमें पैसा नहीं लगाएगा, नहीं लगाएगा यानी डिमांड कम करेगा, डिमांड कम करेगा तो प्राइसेस कम आ जाएंगी। इसके अलावा ग्लोबल इकोनॉमिक कंडीशन, वैश्विक स्तर पर आर्थिक परिस्थितियां भी शेयर बाजार को प्रभावित करती हैं। कुछ एग्जांपल्स लिए हैं। इंटरनेशनल ट्रेड, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित बहुत सारी नीतियां, बहुत सारे उन पर जो शुल्क लगाए जाते हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं। और विशेषकर ऐसी कंपनियां जो आयात और निर्यात पर बेसिस है, आयात और निर्यात पर आधारित है, ऐसे में अगर निर्यात नीति में कोई नकारात्मक बदलाव आता है, कोई ऐसा चेंज आता है, वो एक्सपोर्ट को डिस्करेज करेगा तो एक्सपोर्ट करने वाली कंपनियों के शेयर प्राइसेस कम हो जाएंगे।
Same for vice versa import वाली कंपनियां। Foreign investment, Fluctuation in foreign direct investment and foreign institutional investment can impact market liquidity and sentiment. अगर एफडीआई इंक्रीज हो रहा है तो मार्केट सेंटीमेंट के अंदर अलग चेंज आता है, मार्केट सेंटीमेंट पॉजिटिव होता है। इन्वेस्टर, खासकर कि निवेशक के जो सेंटीमेंट होता है, निवेशक की सोचने की जो होता है, सोचने की समझ जो होती है, वो पॉजिटिव अगर साइड में जाएगी तो वो ज्यादा से ज्यादा पैसा लगाएगा, पैसा लगाएगा, डिमांड ज्यादा करेगा, प्राइसेस इंक्रीज होंगी। और अगर उसका सेंटिमेंट ये है कि भाई प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है, एफडीआई अच्छे से काम नहीं कर रही है, एफडीआई नहीं आ रही है, तो वो थोड़ा सा नेगेटिव कनोटेशन पर आ जाता है। इसके अलावा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, राजनीतिक स्थिरता। राजनीतिक रूप से अगर कोई देश राजनीतिक अस्थिर है, ऐसे में कोई भी पार्टी उसमें गवर्नेंस में आ सकती है, कोई भी पार्टी सरकार बना सकती है और कितने दिन के लिए बनाएगी वो भी नहीं पता रहता। ऐसे में नीतिगत निर्णय करने में देरी होगी, डिसीजन मेकिंग में डिले होगा। ऐसे में निवेशक बचना चाहता है उस परिस्थिति परिस्थिति से। निवेशक चाहता है कि एक स्टेबल गवर्नमेंट रहे, राजनीतिक रूप से स्थिरता रहे, ताकि बड़े डिसीजंस लिए जाएं। और उसमें भी ऐसी पार्टी जो कॉर्पोरेट्स के लिए अच्छे डिसीजंस लेती है, कॉर्पोरेट्स को लुभाती है, ऐसे में अगर वो पार्टी सरकार में आती है तो भी शेयर बाजार के अंदर तेजी दिखती है, क्योंकि निवेशक उसको पॉजिटिव सेंटिमेंट्स के साथ लेता है। वही सारी कुछ चीजें यहां पर बता रखी है। मार्केट सेंटिमेंट, इसके अलावा बाजार में किस तरह का सेंटिमेंट चल रहा है, बाजार में किस तरीके से इमोशंस हो रहे हैं, इन्वेस्टर बिहेवियर यानी कि निवेशक का व्यवहार। साइकोलॉजिकल फैक्टर्स भी बहुत सारे होते हैं यहां पर, जैसे निवेशकों को कोई रूमर का पता चला, किसी ने कोई रूमर फैला दिया, अब रूमर अगर पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव साइड ले जाएगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव साइड भी ले जाता है। इन्वेस्टर सेंटिमेंट जो है वो बहुत सारी चीजों से प्रभावित होता है। सरकार कैसी बन रही है, किस तरीके से जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस है, किस तरीके से बड़े देश बड़े देशों के अंदर किस तरीके से ब्याज दर है, वो सारी चीजें एक निवेशक के सेंटिमेंट को, निवेशक की मानसिक स्थिति को प्रभावित करती है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, भू राजनीतिक परिस्थितियां, अगर भू राजनीतिक चुनौतियां आ रही हैं, जियोपॉलिटिकल टेंशन है, जियोपॉलिटिकल क्राइसिस है, जैसे अभी मिडिल ईस्ट की हम बात करें, खास करके मिडिल ईस्ट में काफी डिस्टर्बेंस चल रहा है, तो जब ऐसी परिस्थितियां होती हैं या प्राकृतिक कोई डिजास्टर आ जाए, नेचुरल डिजास्टर आ जाए, पैंडेमिक जैसी परिस्थितियां आती हैं, ऐसे में निवेशक को निवेशक को यह पता चल गया कि भाई अब हम कमाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि कंपनी जो उस एरिया में है, जो नेचुरली नेचुरल डिजास्टर से प्रभावित है या पॉलिटिकल जियो पॉलिटिकल टेंशन से प्रभावित है, तो वहां की कंपनियां प्रॉफिटेबिलिटी नहीं दिखा पाएंगी। तो ऐसे निवेशक ऐसे में वहां वहाँ से निकलना चाहता है और उसके पास जो शेयर है वो बेचने के लिए आ जाता है, यानी कि वो डिमांड कम कर रहा है, डिमांड कम कर रहा है तो अल्टीमेटली प्राइसेस कम हो जाती हैं। इसका विपरीत भी हो सकता है। इसके अलावा गवर्नमेंट पॉलिसी, सरकारी नीतियाँ, fiscal policy, government spending and taxation decision, सरकार कितना खर्च करेगी और किस तरीके से करारोपण कर रही है वो भी शेयर बाजार को प्रभावित करता है। जैसे इस बार के बजट अनाउंसमेंट के अंदर long term capital gain tax introduce किया गया, उसे इंक्रीज कर, उसे पहले से डिक्रीज कर दिया गया, इंडेक्सेशन हटा दिया गया, ऐसी बहुत सारी चीजें हुई। ऐसे में कॉर्पोरेट को बहुत बड़ा बेनिफिट उसे होता हुआ नहीं दिखाई दिया, तो ऐसे में शेयर बाजार में आपको एक बल्ज देखने को मिला। मॉनेटरी पॉलिसीज और, और किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की या मॉनेटरी अथॉरिटी द्वारा मॉनेटरी पॉलिसीज में क्या-क्या चेंज किए गए हैं। फॉर एग्जांपल इंडिया की बात कर रहे हैं तो मॉनेटरी पॉलिसी जो कि आरबीआई द्वारा सेट की जाती है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाई जा रही है, लिक्विडिटी मेजर्स लिए जा रहे हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं कि घटा रहे हैं, उससे भी शेयर बाजार प्रभावित होता है। इसके अलावा नियमन, regulation, changes in regulation affecting business operations और investor protections can give significant effects. भाई रेगुलेशन, जैसे सेबी ने कुछ रेगुलेशन स्ट्रॉन्ग कर दिए, निवेशकों को काफी क्लोज स्क्रूटनी करने लगी है, तो ऐसे में निवेशक डरने लग जाता है। अगर उसे पॉजिटिव साइड में ले लें तो उससे वो उसका सेंटिमेंट बूस्ट होता है और प्राइसेस इंक्रीज होती है। So these are the some of the reasons, ये कुछ कुछ बड़े बड़े रीजन हमने आपको बताए। Why sudden changes in share market yesterday, क्यों कल शेयर बाजार में बड़े बदलाव आए? तो तीन बड़े कारण हैं। पहला कारण यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब आप कहेंगे सर यूएसए एक बड़ी दूर का एक देश है, उससे हम इतने ज्यादा प्रभावित क्यों हो रहे हैं? तो यूएसए से हमारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में एक बड़ा योगदान है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भारत का काफी क्लोजली, अगर सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में अमेरिका हमारे बड़े व्यापारी देशों के रूप में सामने आता है। भारत के कुल निर्यात की अगर मैं बात करूँ तो कुल निर्यात में भी एक बड़ा हिस्सा अमेरिका द्वारा योगदान किया जाता है। कुल आयात में भी अमेरिका द्वारा भारत, अमेरिका के द्वारा एक बड़ा योगदान कुल आयात में भी दिया जाता है। ऐसे में अगर अमेरिका की अर्थव्यवस्था में कुछ अस्थिरता जैसी कुछ आ जाती है तो ऑब्वियसली बात है हमारे यहाँ की जो आयातक और निर्यातक कंपनियाँ होंगी वो नकारात्मक रूप से प्रभावी होंगी, और नकारात्मक प्रभावी होंगी तो ऐसे में इमोशनल सेंटिमेंट और इन्वेस्टर सेंटिमेंट जो है वो हर्ट हो जाते हैं। अब तो ऐसे में अमेरिका में क्या आया, एम्प्लॉयमेंट डाटा आया, नौकरी एम्प्लॉयमेंट रोजगार का डाटा आया, रोजगार आंकड़े प्रकाशित किए गए और रोजगार आंकड़ों के अंदर यह देखा गया कि भाई रोजगार आंकड़े जो थे वो नकारात्मक थे, यानी कि पहले से रोजगार कम हुआ है। अब आप कहेंगे सर रोजगार के आंकड़े पर अमेरिका के बाजार में इतनी बड़ी हलचल होना, तो अमेरिका जैसी एक बड़ी अर्थव्यवस्था, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, कुछ ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था, कुछ नहीं बहुत कुछ ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था, तो ऐसे में वहाँ बेरोजगारी के आंकड़े वहाँ की अर्थव्यवस्था का एक क्लीन मिरर होता है, यानी कि वहाँ उन, वहाँ की कंपनियों का एक शीशा होता है। अगर बेरोजगारी में वृद्धि दिखाई दी, जैसे कि पिछले आंकड़ों के अंदर अमेरिका के अंदर आया कि बेरोजगारी में वृद्धि हुई है, तो बेरोजगारी में वृद्धि ये दर्शा रही है कि वहाँ अमेरिकी कंपनियाँ जो हैं वो अच्छे से काम नहीं कर पा रही, कंपनियों को लाभ कम हुआ है, लाभ कम हुआ है इसीलिए बेरोजगारी ज्यादा है। लाभ कम हुआ है तो भाई निवेशक जो होगा, निवेशक देखेगा उसका पैसा डूब ना जाए, तो ऐसे में वह कम खरीदने लगता है, डिमांड कम करने लगता है, प्राइसेस कम आ जाती हैं। तो पहला कारण था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। दूसरा कारण यहाँ पर जियोपॉलिटिकल टेंशन, और कुछ दिनों से जियोपॉलिटिकल टेंशन जो है मेरे प्यारे साथियों, भू राजनीतिक परिस्थितियाँ जो है खास करके मिडिल ईस्ट के अंदर काफी डिस्टर्ब चल रही हैं, तो ऐसे में दूसरा कारण वो था। तीसरा कारण जो था वो Japanese yen carry trade, yen carry trade जो है वो परिस्थिति थी। असल में क्या हुआ, हम बात कर रहे हैं जापान की। जापान में कुछ दो तीन दशक पहले जापान का एक सिस्टम डेवलप हुआ कि जापान में negative interest rate double negative interest rate बनाई गई, नेगेटिव इंटरेस्ट रेट हो गई। नेगेटिव इंटरेस्ट रेट यानी जैसे कि फॉर एग्जांपल आप ए व्यक्ति हो और आप बी व्यक्ति, बी बैंक में पैसा रख रहे हो सौ रुपए, तो जब आपको पैसा मिलेगा तो सौ रुपए नहीं मिलेगा, घटके मिलेगा। नेगेटिव इंटरेस्ट रेट वहाँ थी, तो वहाँ पहली बार पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट तीस सालों में लगभग पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट आई, और पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट यानी कि zero point two five percent interest rate हुआ। असल में क्या होता था, जब जापान में नेगेटिव इंटरेस्ट रेट था तो वहाँ के जापान से लोग लोन ले लिया करते थे। लोन लेकर एशिया के जैसे चाइना हुआ, इंडिया हुआ या यूरोप के कुछ कंट्री या अमेरिका में निवेश कर देते, वहाँ से कुछ पैसा कमा दे, कमा लेते थे। उस डिफरेंस में वो पैसा वो कमा लेते थे, अच्छा खासा पैसा कमा लेते थे। अब जैसे ही ये इंटरेस्ट रेट 0.25% रहा, तो जिन्होंने जापान से लोन ले रखा था और शेयर बाजार में पैसा लगा रखा था, उनको वो पैसा वापस चुकाना है, क्योंकि इंटरेस्ट रेट कितना हो गया 0.25%। तो वो अपने मार्जिन्स को बेचने लगे, वहाँ सेल आउट करने लगे, सप्लाई ज्यादा हो गई तो प्राइसेस कम हो गई। दूसरा एक और इंटरलिंक है यहाँ पर, जैसे ही पॉजिटिव ये हुआ, येन जो, येन जो है जापान की जो मुद्रा है ये पॉजिटिवली अप्रिशिएट हुई, यानी कि इसकी वैल्यू बढ़ी, वैल्यू बढ़ी तो लोगों का जापान में इंटरेस्ट फिर से आ गया। तो बाकी जगह जो निवेशक थे जो जापान का पैसा और कहीं लगा रहे थे वो यहाँ पर आ जाते हैं। So these are some of the reasons जो कल के चेंजेस के कारण थे।
Role of United States of America, America का क्या रोल था हमने स्पष्ट किया। अमेरिका में बेरोजगारी के आंकड़े जारी किए गए और अमेरिका जैसी बड़ी अर्थव्यवस्था इन आंकड़ों से बहुत प्रभावित होती है। Basically these are data driven economies, advance economies हैं जो कि डाटा पर चलती हैं और पॉजिटिव डाटा होता है तो पॉजिटिव इंक्रीज होता है, नेगेटिव डाटा होता है तो नेगेटिव आपको देखने को मिलता है। What is negative interest rate? अब इसमें हमारे लिए कंसेप्चुअल क्लैरिटी जिसमें चाहिए कि भाई नेगेटिव इंटरेस्ट रेट क्या है। मोटा मोटा तौर पर हमने आपको बताई। अगर नकारात्मक ब्याज दर की मैं बात करूं तो नकारात्मक ब्याज दर वह ब्याज दर है जो basically interest rate environment depositors effectively pay to keep their money in the banks, जिसमें बैंकों में पैसा जमा कराने करने वाले लोग बैंकों को पैसा देते हैं कि भैया जमा कर, भैया आपने जमा रखा। जैसे अभी हम एसबीआई में जाएं, एसबीआई में पैसा जमा करें, वो हमें ब्याज देगा। यहां क्या है, नेगेटिव है। नेगेटिव यानी कि वो बैंक में सौ रुपए रखेंगे तो उन्हें अट्ठानवे रुपए मिलेंगे, यानी दो रुपए उन्होंने बैंकों को डिपॉजिट रखने के लिए दे दिया। आप बोलोगे कि सर ये तो बड़ा खतरनाक है। खतरनाक नहीं, एक इसका सकारात्मक पहलू भी है। सकारात्मक पहलू ये है कि अब लोग लिक्विडिटी को अपनी को क्लोज नहीं करेंगे, यानी कि लोग बैंकों में पैसा जमा नहीं कराएंगे, उन्हें अलग जगह पर निवेश करेंगे, विदेशों में निवेश करेंगे ताकि वहां से कमा पाए। ठीक है। And borrowers might receive less than the amount they borrow और even get paid to borrow. Mechanism क्या है? Central bank set their key interest rate below zero. ऐसे में केंद्रीय बैंक जो है उनकी ब्याज दर को जीरो से जीरो या जीरो से कम कर देता है ताकि ऋण लेने वाले उसको खर्च करें। It is costly for the banks to hold excess reserve. बैंकों के पास अगर बहुत सारा पैसा, सोचो आप बैंकों से हम पैसा ले ही नहीं, लोन ले ही नहीं, मानो बैंक से हम लोन नहीं ले रहे, जमा कराए जा रहे, जमा कराए जा रहे, तो बैंक उस पैसे का करेगा क्या? अगर वो लोन नहीं दे पा रहा तो बैंकों की कमाई भी नहीं होगी और बैंक का डिपॉजिट कॉस्ट बढ़ जाएगा। तो ऐसे में this aims to stimulate economic activities when traditional monetary policy tools are exhausted. ये ऐसी परिस्थिति तब अपनाई जाती है जब परंपरागत मौद्रिक नीति के उपकरण काम नहीं आए। ऐसे में लोगों को स्टिमुलेट करने के लिए कि भाई आर्थिक गतिविधियों में आप पैसा लगाइए, ना कि पैसा आप डिपॉजिट करवाइए, तो उसको प्रमोट करने के लिए ऐसे कदम उठाए जाते हैं। पर्पस क्या होता है? स्टिमुलेट स्पेंडिंग्स एंड इन्वेस्टमेंट, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा पैसा खर्च करें या निवेश करें, ना कि किसी बैंक में अपना डिपॉजिट रखें। It is used to combat deflation. अगर डिफ्लेशन है, प्राइसेस डिक्रीज हो रही है, ऐसे में हमने कहा कि भाई नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है तो लोग ज्यादा से ज्यादा उस पैसे को खर्च ही करेंगे, अकाउंट में नहीं रखेंगे, क्योंकि अकाउंट में रखेंगे तो उनका पैसा कम हो जाएगा, तो इसके बजाय वो खर्च करने लगते हैं। खर्च करने लगेंगे, मनी सप्लाई इंक्रीज होगा, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, प्राइसेस इंक्रीज होंगी। Boost economic growth, lower borrowing cost. जब निम्न उधारी की दर होंगी तो ज्यादा से ज्यादा जिन लोगों को जरूरत है काम के लिए वो उधारी लेंगे और इकोनॉमिक ग्रोथ को स्टिमुलेट करेंगे। ऐसा दुनिया के किन किन देशों में होता है? एग्जाम्पल जो है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने भी नेगेटिव इंटरेस्ट रेट स्टिमुलेट किया था यूरोजोन इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए। बैंक ऑफ जापान ने नेगेटिव इंटरेस्ट रेट को इंट्रोड्यूस किया to Basically boost Japan sluggish economy. इसके अलावा स्वीडन रिक्स बैंक, स्वीडन के रिक्स बैंक ने भी ये किया negative interest rate as part of its monetary policy strategy. मौद्रिक नीति स्ट्रैटेजी के अंतर्गत ये सारे कदम उठाए गए। तो ये होता है नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। आपको और भी कुछ लगता है तो मुझे जरूर लिखकर बताइएगा। आज के सेशन को यहीं रोक देते हैं। आपको लगता है किसी और चीज के बारे में आपको बात करनी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में, तब तक के लिए ध्यान रखिए। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट में लिख के बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।